Hello friends, welcome to Mantra. आज हम आपको बता रहे हैं यूपीटीईटी में ऑनलाइन फॉर्म किस प्रकार भरते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है, आवेदन पत्र के लिए online registration करने के लिए जो मेन पेज पर जाएंगे तो आपको स्टेप टू में जब जाएंगे, यहाँ पर आप क्लिक करें या राइट क्लिक करके न्यू टैब पे जाएंगे तो यहाँ पर नया टैब ओपन हो जाएगा। नया टैब ओपन होने के बाद यहाँ देखिए लिखा हुआ है रजिस्ट्रेशन। सबसे पहले आपका वो जनपद या ज़िले का चुनाव करना है या डिस्ट्रिक्ट का चुनाव करना है जहाँ पे आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं। सबसे पहला है ऑप्शन आपको आगरा, और यहाँ अल्फ़ाबेटिकली सारे के सारे ज़िले आपको दिए गए हैं यूपी में जितने ज़िले में एग्ज़ाम हो रहे हैं। हम यहाँ पर जो चूज़ करते हैं गाज़ियाबाद में। इसके बाद आपका अभ्यर्थी का नाम लिखना है और इसमें ये बात ध्यान रखना है कि ये भी जो भी आप फॉर्म भरेंगे ये इंग्लिश के कैपिटल लेटर में भरा जाना है, इसलिए कीबोर्ड में कैप्स लॉक ऑन कर लें, जिससे आपका साथ जो भी टाइप करेंगे वो आपका कैपिटल लेटर में जाएगा। दूसरी अगला नाम है माता का नाम। माता का नाम है आपका, फिल करें। पिता का नाम, यहाँ पर आपको जनपद का पता व पिन कोड के सहित लिखना है। आपको लिखना है यहाँ पर किस डिस्ट्रिक्ट में कहाँ पर आप रहते हैं, विलेज, पोस्ट, डिस्ट्रिक्ट सीतापुर। अब आपको लिखना है पिन कोड इस तरीके से। यहाँ पर इसके बीच में कोई भी आपको डैश नहीं लगाना है, कोई आपको स्पेशल करेक्टर यूज़ नहीं करना है। इस तरीके से आप इसको फिल करेंगे। अब यहाँ पर ये तो वो ज़िला है जहाँ पर आपका अस्थायी पता है, यहाँ पर थाना और पिन कोड सही देना है। तो यहाँ पर ये हो गया आपका गांव, ये हो गया पोस्ट ऑफिस, और ये हो गया आपका थाना, और ये हो गया आपका डिस्ट्रिक्ट, और ये हो गया आपका पिन कोड। यहाँ पर आपको सेम चीज़ यहाँ पर देना है। आपको पत्र व्यवहार कहाँ पर आप इसका चाहते हैं, इसका लेटर वगैरह आप कहाँ चाहते हैं, यहाँ पर पत्र व्यवहार आपको देना है तो आप दीजिए। इस तरीके से आप अपना वो पूरा एड्रेस आप यहाँ पर दे सकते हैं। यहाँ पर टेलीफोन नंबर है आपका, यहाँ पर टेलीफोन नंबर, नहीं तो आप यहाँ पर मोबाइल नंबर। और यहाँ पर जो स्टार बना, स्टार का मतलब ये है कि आप इस कॉलम को आपको फिल करना आवश्यक है। जिसके सामने स्टार नहीं है उसको देना कोई ज़रूरी नहीं है। यदि महिला है तो वहाँ पर पति का नाम, जन्म तिथि, डेट, मंथ और ईयर के हिसाब से। डेट है आपकी, या महिला है या पुरुष हैं, वर्ग general, F B C, S T, S T या ओ बी सी, विकलांग हैं तो टिक करें, नहीं तो छोड़ दें। कितने परसेंटेज, यदि आप विकलांग हैं तो परसेंटेज भरना, नहीं तो आपको नहीं भरना है। विशेष आरक्षण यदि कोई है आपका इस तरीके से फ्रीडम फाइटर के उसमें आते हैं या आर्मी सर्विसमैन खुद है तो।
आवेदित स्तर, आप प्राथमिक स्तर में जा रहे हैं कि उच्च प्राथमिक स्तर जा रहे हैं, उसका आपका चयन करना है। उच्च स्तर या प्राथमिक स्तर चूज करने के बाद आप यहाँ देखेंगे कुछ आपके प्रारूप में कुछ चेंजेस आ जाते हैं, तो वो सारे प्रारूप ऑटोमेटिक होते हैं, इसमें आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। पहली भाषा आपकी हिंदी होती, द्वितीय भाषा आप क्या लेंगे, इंग्लिश, उर्दू और संस्कृत, इंग्लिश। यहाँ पर प्राप्त की गई प्रशिक्षण योग्यता। फिर जैसे जैसे आप डिग्रियों का चुनाव करते जाएंगे आपका जो प्रारूप है यहाँ पर थोड़ा बहुत चेंज होता रहेगा। इसमें अगला ऑप्शन आ गया, अपीयर हो रहे हैं लास्ट ईयर में या पास्ट हैं, हम पास्ट का चुनाव करते हैं। यहाँ पर आपको शैक्षणिक योग्यता का डाटा फिल करना है, आपको जो जो चीज़ें हैं यहाँ पे उनको आपका चुनाव करना है। हाँ, इस प्रकार से इसको आप फिल कर लें। किस संस्थान से आपने किया, किस साल में आपने इसको पास किया, अनुक्रमांक संख्या, क्रमांक प्रमाण संख्या और प्रमाण पत्र संख्या, अंक प्रमाण पत्र संख्या, पूर्णांक और प्राप्तांक फिल कर लें। फिल करने के बाद अगला ऑप्शन आपका आएगा फोटो पहचान पत्र। आपने फोटो पहचान पत्र के अनुसार आधार कार्ड लिया, आधार कार्ड नंबर लेते हैं। इन सारी जानकारियों को बहुत ही बारीक तरीके से एक बार क्रॉस चेक जरूर करें इसको अपलोड करने से पहले। यहाँ चूज बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपकी फाइल, फ़ोटो फाइल होगी जो आपको 20 के बी से ऊपर नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर इसको टिक पे चुना, टिक पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप ये जो पासवर्ड है यहाँ पर हम क्लिक करके N five five capital H और एक्स, इसमें देख लीजिए ये जो स्मॉल लेटर में हो वो स्मॉल लेटर में, जो कैपिटल लेटर में हो वो कैपिटल लेटर में। यदि आपको इसमें कुछ पढ़ने में प्रॉब्लम हो रही तो इस पर क्लिक करके नया कोड आप ला सकते हैं। और इस पर सेव बटन पर क्लिक करने से पहले एक बार सारी इन्फॉर्मेशन को ज़रूर देख लें कि आपने कहीं पर कोई भी इन्फॉर्मेशन गलत तो आपने नहीं फिल कर दिया है। इसको हम सेव पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर एक बार आपसे पूछता है सारी इन्फॉर्मेशन है और ओके कर दीजिए। जब आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा। प्रिंट होके ये ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा, मतलब आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन संख्या आ जाएगी, डिस्ट्रिक्ट का नाम आ जाएगा, स्तर आ जाएगा और फोटो के साथ आएगा। इसको प्रिंट करने के लिए लेफ्ट साइड में प्रिंट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे, आपके पास प्रिंट का बटन आ जाएगा। अब यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन आते हैं। यदि आपके सिस्टम में प्रिंटर लगा हुआ है तो यहाँ पर प्रिंटर का ऑप्शन आएगा, नहीं तो एडोब पीडीएफ के रूप में आप इसको सेव कर सकते हैं। सेव करने के लिए प्रिंट पे, प्रिंट आइकन पे क्लिक करेंगे और उसके बाद आपको यह आएगा लोकेशन कहाँ सेव करना है, लोकेशन दीजिएगा और उसकी प्रोसेस शुरू हो जाएगी। प्रोसेस होने के बाद में आपका ये आपके सिस्टम में सेव हो गया है। आप यहाँ पर ये एक पीडीएफ के रूप में आपके सिस्टम में सेव हो गया है। अब आगे का नया स्टेप है कि फ़ीस जमा करने का, जो आपको एक कार्य दिवस बाद अगले दिन आपको दोबारा से इस UP basic E D board dot G O V dot in पर जाएंगे और वहाँ पर आप नेक्स्ट स्टेप में फ़ीस पे करने के लिए ऑनलाइन या उसका चालान के लिए आप नेक्स्ट स्टेप पे प्रोसेस करेंगे। आप देख रहे हैं video Vidya tutorial by Mantra. Subscribe our YouTube channel. Thank you for watching.